Bageshwar Dham वाले धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री बीते कई दिनों से सुर्खियों में बने हुए हैं। कुछ लोग बाबा बागेश्वर को चमत्कारी संत कह रहे हैं तो कुछ लोग उनके कथित चमत्कार पर सवाल भी उठा रहे हैं। इसमें धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी का कहना है कि मैं कोई तपस्वी या माइंड रीडर नहीं हूँ। जब मैं गद्दी पर बैठा हुआ नहीं होता हूँ तो एक साधारण इंसान रहता हूँ, लेकिन गद्दी में बैठने के बाद भगवान बालाजी का ध्यान करने के बाद जो आदेश मिलते हैं उन्हें पर्ची पर लिख देता हूँ। उन्होंने कहा कि जब लोग मेरे पास अर्जी लगाते हैं तो हम उस अर्जी के बारे में अपने गुरु से प्रेरणा लेते हैं और लिख देते हैं। उनके दरबार में देश भर से लाखों लोग आते हैं। अपने दरबार में शास्त्री जी उन दुखों से कैसे मुक्त हो का भी उपाय बताते हैं, जिससे वह ठीक हो जाते हैं। चलिए दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं कि सैकड़ों बच्चों के माता-पिता को इस धाम से उम्मीद दिखती है। दूर दूर से अपने बच्चों की ज़िंदगी के लिए बागेश्वर धाम आते हैं, जहाँ बालाजी सरकार के चमत्कार देखने को मिलते हैं। यहाँ के आने वाले भक्तों में सच्ची आस्था होती है, जभी तो लाखों लोग बागेश्वर धाम पहुँचते हैं। बाबा जी के भक्त इतने हो गए हैं कि बाबा अब मध्य प्रदेश के बाहर भी दिव्य दरबार लगाने लग गए हैं। उनका कहना है कि वहाँ लाखों लोगों का पर्चा करना संभव नहीं होता, इसीलिए वह दूसरे शहरों में भी आकर दिव्य दरबार लगाते हैं। पर दोस्तों, इन सब सोशल मीडिया वाले बाबाओं में हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि हमारे सनातन धर्म में लाखों ऐसे बाबा या तपस्वी हैं जो सोशल मीडिया से दूर अपनी सच्ची तपस्या कर रहे हैं। उनका हमें पूरा सम्मान करना चाहिए। दोस्तों, बागेश्वर धाम वाले बाबा के बारे में आपको क्या कहना है, और यदि कभी इस धाम में गए हो तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, ज़रूर शेयर कीजिएगा।